आप देख रहे हैं राश्ट्रिय हिंदी न्यूज अब खेल मंतराले ने भी पहलवानों के आरोंपों की जाच के लिए कमेटी गठित कर दी आपको बता दे कि चार हफते में खेल मंतराले की कमेटी जाच रिपोर्ट दे देगी लेकिन जाच पूरी होने तक ब्रिज भूशन डबलू एफाई के कारियों से दूर रहेंगे साथी आपको बता दे कि रेस्लिंग फेडरेशन ओफ इंडिया अध्याक्ष ब्रिज भूशन शरन सिंख पर महिला पहलवानों के साथ यौन शोशन मांसिक रूप से परेशान करने समेत कई आरोप लगाए गए थी और पहलवानों ने खेल मंतरी अनुराग ठाकुर से बातचीत के बाद इसे वापस लेने का एलान कर दिया खेल मंतरी अनराक ठाकुर और पहलवानों की बाचीत करीब 7 घंटे तक चली खेल मंतरी अनराक ठाकुर ने कहा कि पहलवानों की बाते सुन ली गई है उनके आरोपों और मांगे भी सुनी गई है उन्होंने कहा कि पहलवानों की ओर से आरोप लगाए जाने के बाद ही हमने WFI को नोटिस बेजकर 72 घंटे के भीतर जवाब देने के लिए कह दिया था खेल मंतरी ने कहा कि सर्व समती से निगरानी कमेटी के गठन का फैसला लिया गया है जिसमें कौन लोग शामिल होंगे इसका एलाग भी कर दिया जाए उन्होंने कहा कि ये कमेटी चार हफ़ते में WFI अध्यक्ष पर लगे आरोपो की जाच कर अपनी रिपोर्ट सौप देगी खेल मंतरी ने ये भी कहा कि जाच पूरी होने तक WFI अध्यक्ष संग के दैनिक कारियों से दूर रहेंगे लेकिन वे जाच में सहीयोग करेंगे तीन बार बदलाव किया गया और अंत में उनके बेटे पतीक भूशन सिंग ने ये कहा कि वे WFI की वारशी काम बैठा के बाद 22 जनवरी को मीडिया से बात करेंगे और बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ बागेशर धाम के पिठादीश पंदित धिरेंदर कृष्ण शास्त्री के समर्थन में नेता राजनेता भी आने लगे हैं बीजेपी के वरिष्ट नेता खैलाश बीजेवर्गिये ने उन पर लगे आरोपों को गलत बताया है और उन्होंने धिरेंदर शास्त्री पर अंध्र शद्धा उन्मूलन समीती द्वारा लगाए गए आरोपों को मिथ्या बताया है बीजेपी नेता ने कहा कि मैंने उनका इंटरव्यू देखा है उन्होंने कहा है यह मेरा चमतकार नहीं है यह मेरे इश्ट का चमतकार है मुझे हनवान जी और सन्यासी बाबा पर विश्वास है सब कुछ उनकी कृपा से ही होता है मैं तो कुछ भी नहीं हूँ मैं तो उनका छोटा सा साधक हूँ इसलिए उन पर इस तरह के आरोप लगाना मिथ्या है सनातन धर में उनके जैसे बहुत सारे लोग है उन्होंने कहा कि जावरा दरगाह में लोग जमीन पर लोटते पीटते हैं लेकिन इस बारे में कोई बात नहीं करता क्या किसी ने जावरा पर सवाल किया है और एक हिंदू महात्मा के सामने इस तरह की घटना होती है तो प्रश्ण चिन्न क्यों उठता है तो वहीं मशुहूर कथा वाचक आचारे धिरेंद्र शास्त्री इन एक तिन पहले अपने उपर लगे आरोपों पर सफाई दी हम अंधविश्वास नहीं फैला रहे हम इस बात का दावा नहीं करते कि हम कोई समस्या दूर कर रहे मैंने कभी नहीं कहा कि मैं भगवान हूँ उन्होंने कहा कि हमारा डिस्क्लेवर है कि हम कोई संत नहीं है उ अगले खुबर की तरफ रुख करते हैं बर्फ बारी ने जोशी मत में बढ़ाई दुश्वारिया दरारों में पानी रिसने से भूध हसाव की आशंका आउने लगी है आपको बताते कि बीते 24 घंटे से आपदा प्रभावित जोशी मत में जारी बर्फ बारी से आमजन की दुश्वारियां बढ़ने के साथ अधिकारियों की चुनोतियां भी बढ़ गई हैं अलाकि और सुरक्षित भवनों के चिन्ही करण और परिवारों को राहत कैप में शिफ्ट करने की प्रक्रिया जारी रही उधर बर्फ बारी से भवनों और भूमी की दरारों में पानी से भूध हसाफ किया शंका गहरा आ गई है यदि ऐसा हुआ तो और सुरक्षित भवनों के आसपा सुरक्षित भवनों को खत्रा हो सकता है बीते गुरवार रात से ही जोशिमत शेतर में बारिश और बर्फ बारी हो रही है जो शुक्रवार को दिन भर रुक रुक कर जारी इसके चलते दो होटल समित भीस भवनों की डिसमेंटलिंग का काम नहीं हो पाया और इसी के चलते बदरिनात हाइवे पर CMP चेक पोस्ट से मारवारी तिहारे तक यातायात दिन भर सुचारू रह डिसमेंटलिंग के चलते हाइवे के इस हिससे पर वहनों की आवजाही भूमी में आई दरारों के अंदर पानी के रिसाव से भूधाशाव की भी अशंका जताई जा रही है। बह रही है। भारत और न्यूजिलाइन के बीच आज दूसरा बंडे राइपूर में खेला जाएगा। दोनों टीमें 36 गर्ड की राजधानी में स्थित शहीद वीर नारायन से इंटरनाशनल स्टेडियम पहुच गई है। फिलार आपको बता दे कि भारत तीन मैचेस की सीरीज में एक शून्य से आगे है। भारत की पूरी कोशिश होगी दूसरे वंडे मैच को जीत कर सीरीज में अजय बढ़त बनाने की। भारत ने नुजिलाइंड के खिलाँ आखरी वंडे सीरीज जनवरी 2019 में जीती थी। उस वक्त भारत ने नुजिलाइंड को उसी की धरती पर 4-1 से मार दी थी। उसके बाद भारत और न्यूजिलैंड के बीच दो विपक्षिये वन डे सीरीज खेली गई, दोनों ही कीवी टीम ने जीती, जानकारी के लिए बता देगी राइपूर के शहीद वीर नारायन सिंग इंटरनाशनल स्टेडियम में अब तक एक भी एक दिवसिय मैच नहीं खेल गया है, हाला कि मैदान पर कई T20 मैचेज आयोजित किये जा चुके हैं, उन मैचेज के अनुसार बात करें तो ये पिच बलेबाजों के लिए स्वर्ग सावित हो सकती है, T20 मैचेज में यहाँ पहली पारी का ओसत स्कोर 170 है, दूसरी पारी में ये पिच धीमी हो जाती है, जिससे स्पिनरों को इस पिच से काफी मदब मिलती है, वहीं अगर आइपूर के मौसम की अगर बात करें तो 36 गड़ राज्य के मौसम विभाग के अनुसार मैच के दिन ठंड में बढ़ोतरी हो सकती है, तो आप मांती ही इन डिगरी तक गिर सकता है, पिछले दिनों से हो रहे मौसम में बदलाव के चलते इसका अनुमान लगाया गया है, 19 जनवरी को सुबह से ही आसमान में बादल चाये थे, इसे देखते हुए अनुमान लगाया जा रहा है कि 22 जनवरी को दोपहर के बाद शाम को ठंड बढ़ सकती, आपको बताते कि मैच एक बच कर 30 मिनट से शुरू होगा, अगली खबर की दरफ चलते हैं, मौसको गोवा फ्लाइट को मिली बम से उडाने की धमकी, विमान को उजबेकिस्तान किया गया डाइवर्ट, मौसको से गोवा जाने वाली फ्लाइट को बम से उडाने की धमकी मिली, जिसके बाद इस प्लेन को उजबेकिस् प्रवेश करने से पहले ही डाइवर्ट कर दिया गी डावोलिन हवाई अड़े के निदेशा को 12 बच कर 30 मिनट पर विमान में बम लगाये जाने के बाद एक ईमेल प्राप्त हुआ था जिसके बाद विमान को डाइवर्ट किया गया बदा दे कि ये घटना ऐसे समय हुई है जब मौस्को से गोवा जाने वाली एक उडान में पिछले हफ्ते ही बम से उडाने की धमकी मिले थे जिसके बाद मौस्को गोवा फ्लाइट की गुजरात के जामनगर हवाई अड़े पर आपातकाली लैंडिंग की गई थे फिलाल के लिए इतना ही आप बने रहिए राश्ट्री हिंदी न्यूज के साथ जय हिंद